जिनके आबादी इस देश में सो करोन है, दरती हैं, दर लगता है, कौन डरार है आपके, देश में सरकार आपके, प्रदेश में सरकार आपके, मोधी जैसे PM आपके, योगी जैसे CM आपके, शुराज आपके, विपलो देयो आपके, देश दर्जल से जादा राज्यों में सरक नमस्कार दोस्तों पंजाब टूडे टीवी पर आपका स्वागत है जहां आपको गोधी मीडिया का अन्फिल्टर सच दिखाया जाता है तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन के घंटी बजा दें पहले हम वीडियो देखेंगे वरिष्ट पत्रकार अजीत अन्जुम की इस क्लिप में देखें अजीत जी ने उन सभी के मूपर कस्क के तमाचा लगाया है जो ये कहते हैं के भारत में हिंदू खत्रे में है और जिनके मन में ये डर बिठा दिया गया है हमारी सरकार के दवारा के मुसलमान भारत के लिए खत्रा है और मैं आपको मतलब हिंदू समाज के उन लोगों को एड्रिस कर रहा हूं जिनके आबादी इस देश में 100 करोण है दर दर लगता है कौन डरा रहा है आपके देश में सरकार आपके प्रदेश में सरकार आपके मोधी जैसे PM आपके योगी जैसे CM आपके शुराज आपके विपलो देओ आपके देश दरजन से जादा राज्यों में सरकार आपके सारे मुक्यमंत्री आपके राश्टपती आपके देश के हर राज्य में राज्य जिपाल आपके जिले जिले में S.P. आपके, D.M. आपके, देश के उचे ओधों पर बैठे लोग आपके फिर भी आपको डर लगता है हिंदू खत्रे में मोदी मीडिया आपका, गोदी मीडिया आपका मोदी और शाह की सक्ता में बैठे सारे चेहरे आपके, संत्री आपके, मंत्री आपके नोकर शाही में सारे मोहरे आपके वो स्वामी और चौधरी जैसे एंकर, रिपोर्टर और संपादफा फिर भी आपको डर लगता है फिर भी आपको लगता हिंदू खत्रे में सबा सो करोड की आबादी वाले मुल्क में, सो करोड आबादी आपकी है, फिर भी आपको डर लभी करता है ये डर आपके भीतर कौन प्लेबस्त है, कौन लोग है जो आपके भीतर डर पैदा करके आपके भीतर डर की बुन्याद पर अपनी सक्ता की इमारत खड़ी करना जो या उस खड़ी इमारत सालों साल मजबूत करना जो इसको समझ में शहरों और कस्बों कलियों मुसल्मानों के खिलाब जहर उगलते भगवाधारिया चोटे वरे शहरों हिंदुत्तु के नाम पर हिंदु के नाम पर खत्रे में हिंदु के होने की बात कहकर हिंदु पंचायत करने वाले संत और महंता मुसल्मानों के खिलाब जहर उगलने वाले मंदलेश्वर महा मंदलेश्वर और मंदिर के मठाधी साथ के दिल्ली से लेकर हरिद्वार और प्रियाग से लेकर देश के अलग-अलग शहरों हिंदु पंचायत मुलाक धर्म संसत मुलाक मुसल्मानों को काटने म में पीठे सवात सिखाने की बात तरे पास ललकारने बांत बळाई है बनडोजर बाबा आपके पास बोडोजर मामा आपके पास फिर भी आपको डबिता है या आपको डरहाय जाना है या आपके भीतर नफरत इस कदर पैबस्त करने की कोशिस हो रही है कि आप इंसान तो रहें आप एक नफरती हिंदू में तब्दील हो जाएं एक ऐसा पुत्वा बन जाएं जिस पुत्ले के योगी और मोदी की सब्ता किसी भगवान और परमिश्वार से कम नहीं और जो भी उससे असामन और अगर वो मुसल्मान है तो सिर्फ नफरत काल उसको इस मुल्क में रहने का हस नहीं है तो आपके सिकाया बताया दिकाया समझाएगा इसलिए आप किसी को पाकिस्तान है किसी को देश का दुस्मन किसी को देश रोही किसी को कुछ कर मोदी, योगी और शिवराज की सरकार में डरना तो उन्हें चाहिए यो मुसल्मान है डरना तो उन्हें चाहिए जिनका नाम सल्मान है, सुलेम है, सलीम है दोस्तों पिछले दिनों गोदी मीडिया वही हरकते करता आ रहा है जिसकी वज़ा से इनको हम गोदी चाटुकार कहते हैं इस क्लिब में हम देखेंगे कि असली पत्रकारिता में और इन गोदी चाटुकारों की ख़वरों में जमीन आजमान का अंतर है आए देखें रवीश कुमार की पत्रकारिता और इन गोदी चाटुकारों की ख़वरें पहले हिजाब का विवाद हुआ फिर हलाल का विवाद हुआ और अब ताजा विवाद वहाँ पर अजान पर है इसका मकसद क्या है और पता है क्या महान है क्या आपको नहीं लगता कि इस तरह के वीडियो ललकारने वाले कारिक्रमों को बंद कर दिया जाना चाहिए इनमें लगने वाले नारों से एक समुदाय विशेश पर किस तरह का असर पढ़ता होगा इतना तो सोचिए बहुत से गैर मुसल्मानों ने एक मस्जिद पर टेक किया उसमें घुस गए मस्जिद में पिशाप किये खड़े होकर इमाम साब को मारा मस्जिद में समान तोड़ा फोड़ा यह आपके हिसाब से क्या यह ब्यार महबत है क्या है एक अदमी ने मंदिर पर हमला किया बिल्कु कभी आतंकवादी नहीं होता है इस बात को कान खोल के सुन लिया जाए क्योंकि यूपी के एक महंत है जिनका नाम बजरंग मुनी है उन्होंने एक समुदाय की बेटियों का बलतकार करने की बात कही है बकाइदा जीप के उपर लाउड स्पिकर लगाकर मस्जिद के सामने गाडी रोक कर ये बात कही है राम के नारे से मर्यादा पुरुशुत्तम की मर्यादाओं की धजियां उड़ाई जा रही है नवरात्री के दिनों में जब घरों में कन्या पूजन की तैयारियां हो रही है उस समय ये महंत एक मस्जिद के सामने आकर बहु बेटियों के बलत सरकार की बात कर रहा है आखिर महंत को यह होसला कहां से आए महंत की राजनितिक ठाट भी कम नहीं दिखती है सीतापुर सदर विधायक और यूपी सरकार में मंत्री राकेश राठ और नफरती भाशन देने वाले बजरंग मुनी को कंधा देते हैं फिर भी यह कहते हैं कि हम ख खाएं और आप भी कितना देखेंगे कहीं जंडा लेकर किसी मस्जित के बाहर हर दिन तमाशा हो रहा है उकसाने की कोशिशे हो रही है कहीं शपत दिलाई जा रही है कि एक धर मुशेश की दुकानों से सामान नहीं खरिदा है हमारे मानी प्रधान मत्य जो खुद भगवान सरूप है जिन्होंने सनातन धर्म को विश्में उचाईयों के स्तर पे पहुचाया है वैसे आज विश्व स्वास्त दिवस है मद्य प्रदेश के अस्पतालों में पीने का पानी नहीं है जिला अस्पताल हो या ग्रामीन स्वास्त केंदर कई एस्पतालों के अंदर या तो टोटी ही नहीं है जहां टंकी बनी है वो सूखी और बंद पड़ी है लोग पानी की आस में टंकियों के पास जाते हैं पानी नमिलने पर मायूस होकर लोटते हैं दूर दराज से अस्पताल में मुश्तिलास कराने आए मरीज के उन परिजनों को पैसे दे कर पानी खरीदना पड़ रहा है बड़े अस्पतालों में कमी की बात सरकार मानती नहीं तो हमने तस्वीर दिखा दी छोटे अस्पताल यानि प्राथमिक स्वास्त केंदर सामुद हम इठलाएंगे लेकिन क्या वाकई रामराज ऐसा होगा जहां हम बीमारों तक को पानी ना पिला सके भाविरा मंदिर बन रहा है लेकिन एक बार दिखाए वो कौन को से हिस्से हैं जहां पर मंदिर और मजुद का यहीं विवाद काफी लंबे समय से लगाता जारी है ग्रा से जंग के शुरबात कर दी है खबर लिखना हर दिन मुश्किल होता जा रहा है जिने कानून की धजियां उडानी उन्हें खूब छूट है और पत्रकारों को कानून के नाम पर हर दिन एक नए घेरे में बंद किया जा रहा है मुझे मारा गया पीटा गया निर्वस्त किया गया कपड़े उतरवाए गये ठाने में जुलूस निकलवाया गया और यह कहा गया कि विधायक और पुलिस के खिलाब खबर चलाओगे तो तुम्हारा पूरे सहर में चड़ी पहना कर जुलूस निकालूंगा आज इसी मुद्दे पर होगी चंता के बीच देश की सबसे ब है सेकुलर छंडा और कॉमिनल एजेंडा यकीन मानिए यह नाम देते हुए हमें कई बार सोच ना पहा है कि अमीज भाई कभी कभी शर्म इस बात पर आती है कि हमें डिबेट किद मिश्यों पर करना पड़ता है अलाल मीट आजान हम उस डिबेट पर टॉपिक कर रहे है सत्रा बार सी एंजी की कीमत बढ़ी है विस्ते साल एक अप्रेल को कीमत 43 रुपे 40 पैसे प्रती किलोग्राम थी अब दिल्ली में यह बढ़कर उन 70 रुपे 11 पैसे जा पहुची है सुबह से रात तक प्रधान मंत्री को नजाने कैसी कैसी भाषा में गाली देते हैं बीते 15 दिनों के अंदर कीमतों की अगर बात करें तो नीबू 15 दिन पहले 50 से 100 रुपे किलो था अब 200 से 300 रुपे किलो है करेला 20 से 30 रुपे किलो थी अब 50 से 60 रुपे में है और फली 15 दिन पहले 25 से 30 रुपे में थी अब 60 से 65 रुपे किलो है इसलिए संभाल कर खर्चे कीजिएगा दवाओं के भी दाम बढ़ने लगें अपनी सेहत का ख्याल रखें लेकिन ये भी ध्यान रखें कि आपके शहर की हवा शुद है या नहीं दिमाग से लेकर नाक तक में जहर ही जहर भरा जा रहा है क्या बिना शांती के स्वास्त बेहतर हो सकता है पॉजिटिव बात ये है कि आप समझ नहीं रहें वरना समझने पर बहुत थकलीफ होगी इसलिए ब्रेक ले दीजिए इन जैसे लोगों के चारो तरफ तीन का डबबा बनवा दीजिए ताकि यही कंट्रोल में रहें मैं आपको कहता हूँ किसी एरपोर्ट के अंदर किसी एरपोर्ट पर भीड हो बापर जैश्री राम का नारा लगाईए और अल्लाओ अकबर का नारा लगाईए पता लग जाएगा क्या फरक है दोनों नाराों के दिए फिला लितना ही नमस्कार जैए जैभारत